रादे रादे एवरिवन आप सभी का इस चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को महाशिवरात्री के पूजन में लगने वाली संपोर्ण सामगरी दिखाने वाली हूँ और ये वीडियो मैं थोड़ा पहले डाल रही हूँ जिससे अ पूजन को आप विस्तरित रूप में भी कर सकते हैं सुक्ष्म रूप में भी लेकिन अगर कोई वस्तु पता है कि ये लगने वाली है पूजन में और ना हो हमारे पास तो थोड़ी सी मन में गलानी होती ही है और देखिए महाशिवरात्री का जो पर्व है वो बोले के भकत देख लेते हैं तो महाशिवरात्री के दिन पार्थिव परिवार का पूजन का बहुत जादा महत्व होता है तो यहां पर मैंने मिटी से शिवलिंग माता गौरी और गनपती जी को बनाया है आप चाहें तो कार्थिके जी नंदी जी इन्हें भी बना सकते हैं या तो आप इस तरह का एक फोटो भी ले सकते हैं और यहां पर खाली शिव जी का फोटो मैं ले रही हूं क्योंकि शिव परिवार मैंने मिटी से बनाए हुए हैं और अगर आप खाली शिवलिंग का पूजन करें तो फोटो ऐसा लें जिसमें संपूर्ण शिव परिवार हो अब इसके लोटे में गंगा जल डाल कर ले जाईए और घर से ही जल भर कर ले जाईए अब जल से अभी शेक के बाद हमें पंचामरत से अभी शेक करना चाहिए तो यहां पर मैंने पांचों चीजों को यानी दू, दही, घी, शह, शकर इन पांचों चीजों को आपस में मिक्स कर लिय आप चाहें तो अलग-अलग भी पाचों चीज़ा रख सकते हैं और इसके बाद वस्र की भावना से अर्पित करनी के लिए यहां पर मैंने कलावा और कुछ जन्यू लिये हैं हाला कि जन्यू हमें चार ही चाहिए एक अतरिक्त जन्यू मैंने लिया है जिससे अगर वहां किसी को जरूरत हो शिवाले में तो हम उन्हें दे देंगे अब इसके साथ विशेश रूप से शिवजी को सफेद चंदन अति प्रिय होता है तो मैंने यहां पर सफेद चंदन लिया है और साथी अश्टगंद चंदन भी मैं रख लोंगी इसके साथी थाली में हम इत्र रख ले है तो इनमें मिलावट होगी तो आपके पास अगर इस्टिक हो यानि चंदन की लकडी हो तो आप उसे भी रख सकते हैं बस इसमें टाइम लगता है घिसने में साथ ही देखी फालगुन मास की महाशिवरात्री है तो थाली में हम गुलाल भी जरूर रख लेंगे इसके साथ ही देखिए शिवजी को अबीर भी चड़ाया जाता है अबीर उन्हें अत्यांत प्री होता है यह ग्लिटर की तरह होता है और आसानी से आपको पूजापार्ट की शौप पे मिल जाएगा तो उसे भी हम रख लेंगे और एक शुद देशी घी का दिया ले लेंगे और दू बरूर रख लें और आप चाहें तो सिक्के भी रख सकते हैं आपको लगे कि शिवाले में गीले हो जाएंगे नोट अब इसके साथ ही यहां पर देखिए मैंने कुछ बेल पत्र लिए हैं शमी पत्र लिए हैं और चुकि शिवजी को शमी पत्र भी अत्यांत प्री होता है तो चाहें आपको एक ही शमी का पत्ता मिल जाए तो वो भी काफी होगा तो इस तरह से शमी पत्र धतूरे का फल और यहां पर यह हरी भांग है तो वो मैंने रख लिए हैं और इसके साथ ही देखिए धतूरे के पत्ते भी उन्हें अर्पित किये जाते हैं तो मैंने वो आसानी से आपको मिल जाएगी अब इसके साथ ही यहां पर मैंने कुछ लाल गुलाब लिये हैं गनपरती जी माता पारवती को अर्पित करने के लिए एक गेंडे के फूलों की माला ली है और कुछ सफेद फूल भी मैंने रख लिये हैं अब देखिए महाशिवरात्री के द आप चाहें तो सोलस रिंगार की पिटारी भी लगवा सकते हैं क्योंकि महाशिवरात्री का जो दिन है वो शिव पारवती के विवाय की वर्षगांट के रूप में मनाया जाता है और इसके साथी देखिए महाशिवरात्री के दिन बेर के भोग का विशेश महत्व होता है तो यहाँ पर मैंने बेर ले लिए हैं और इसके साथी जो भी रितुफल आपके घर पर उपलब्द हों आप उने रख लें क्योंकि देखिए महाशिवरात्री पर सभी का व्रत होता है तो हमें फलाहार ही भोग अरपित करना होता है और देखिए अक्षत मैं आपको पहले बताना भूल गई तो हमें अक्षत भी ठाली में जरूर रखने हैं अब इसके साथी यहाँ पर मैंने शिवजी के लिए एक सवा मीटर पीला कपड़ा और माता पार्वती के लिए एक चुन्री ली है और इन दोनों वस्त्रों से हम शिवजी और माता पार्वती का गटबंदन कराएंगे अगर आप वस्त्र ना लेना चाहें इस तरह से तो देखिए कलावे से भी आप गटबंदन कर सकते हैं क्योंकि माहा शिवरात्री पर शिव पार्वती के गटबंदन का विशेश उपाय किया जाता है वैवाहिक समस्या के लिए और इसके साथी देख आप चौकी की जगह पर और चौकी या पटे पर बिचाने के लिए हमें लाल, पीला या सफेद कलर का वस्त्र भी आप बिचा सकते हैं और देखे माहा शिवरात्री पर आप एक बार शिवाले जरूर चाहें शिवलिंग पर जलर पित करें और इसके बाद तसल्ली से घर पर भी जरूर से पूजन करें माहा शिवरात्री का तो इस प्रकार से ये वो संपूर्ण पूजन सामगरी है जो माहा शिवरात्री के पूजन के लिए हमें चाहिए इसके अलावा अगर आप कलश की स्थापना करना चाहते हैं तो हमें एक लोटा चाहिए तांबे या पीतल का और लोटे के अंदर डालने के लिए सिक्का, सुपाडी, हल्दी की गांट और हमें देखिए कुछ पत्ते चाहिए होंगे, तो यहाँ पर मैंने आम के पत्ते लिए हैं, अगर आपको आम के पत्ते ना मिले तो आप अशोका के या पान के पत्ते भी कलश में लगा सकते हैं, अ अब इसके साथ देखिए हमें एक जटा वाला पानी वाला नारियल चाहिए होगा, आप हिला कर देख लिए, उसमें पानी होना चाहिए, और अगर आप दीब कलश की स्थापना करें, तो एक शुद्ध देसी घी का दिया चाहिए होगा, तो उमीद करते हूं वीडियो से आ आप सभी को हेल्प मिले, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल सब्सक्राइब अगर नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लें, धन्यवाद